मित्रों, आप सभी ये तो जानते ही होंगे कि भगवान विष्णु के एक रूप को shaligram के नाम से भी जाना जाता है, लेकिन क्या आप जानते हैं कि भगवान विष्णु का shaligram स्वरूप पत्थर की gandaki नदी में ही क्यों पाया जाता है? अगर नहीं तो हमारे साथ वीडियो के अंत तक बने रहें, क्योंकि shaligram patthar का पाया जाना एक वेश्या की कथा से जुड़ा हुआ है जो बड़ी ही रोचक है। नमस्कार, the divine tales पर आपका एक बार फिर से स्वागत है। मित्रों, जैसे हिंदू धर्म में नर्मदा के हर पत्थर को भगवान शिव का रूप मानकर उसे नर्मदेश्वर कहा जाता है, ऐसे ही gandaki नदी का हर पत्थर shaligram होता है। ऐसा माना जाता है कि shaligram bhagawan इस नदी में स्वयं प्रतिष्ठित होते हैं, इनकी प्रतिष्ठा नहीं करनी पड़ती है। pauranik katha के अनुसार हजारों वर्ष पहले एक वैश्या हुआ करती थी जिसका नाम gandaki था। वो वैश्या रोज रात को किसी न किसी पुरुष के साथ भोग विलास करती और बदले में उस पुरुष से धन भी लेती थी। gandaki को यह काम करते हुए काफी समय बीत गया था। तब एक दिन एक महात्मा जी उस गांव में आए जहां gandaki रहती थी। गांव पहुंचकर उस महात्मा ने गांव वालों का कल्याण किया। यह देख gandaki उस महात्मा जी के पास गई और बोली, महाराज, आप तो संत हैं, आप सभी का कल्याण करते हैं, इसलिए मुझ वैश्या का भी कल्याण कर दीजिए। gandaki की बातें सुनकर महात्मा जी बोले, मैं तुम्हारा कल्याण कर दूंगा, लेकिन इसके लिए तुम्हें ये वेश्यावृत्ति छोड़नी होगी। महात्मा जी की बातें सुनकर gandaki बोली, गुरुजी, मैं सब छोड़ सकती हूँ, लेकिन अपने शरीर को बेचना नहीं छोड़ सकती, क्योंकि अब मुझे इसकी आदत हो गई है। इसके अलावा आप मुझे जो भी करने को कहेंगे मैं तुरंत छोड़ दूंगी, परंतु ये काम आप मुझसे मत छुड़वाइए और किसी तरह मेरा उद्धार कीजिए। तब गुरुजी ने कहा, फिर एक काम कर, आज के बाद से तेरे पास जो भी पुरुष आए तो उसे अपना पति और भगवान मानकर उसकी सेवा करना, तो तेरा उद्धार हो जाएगा। वैश्या बोली, ठीक है गुरुजी, आज के बाद मैं ऐसा ही करूंगी। उस दिन के बाद से सूर्यास्त होने के बाद उस वेश्या के पास जो भी पुरुष आता, वेश्या उसे अपना पति मानकर उसकी सेवा सत्कार करती, आदर करती, खिलाती पिलाती, चरण दबाती। इतना ही नहीं, सूर्यास्त होने के बाद जो भी पुरुष उसके पास आता उसे वह अपना परमेश्वर मानती। इस तरह से उसने महात्मा द्वारा कही गई बातों पर विश्वास कर उनका पालन करने लगी। उधर वैकुंठ लोक में भगवान विष्णु यह सब देख रहे थे। जब काफी दिन हो गए तब उन्होंने सोचा क्यों ना इस वैश्या अर्थात gandaki की परीक्षा ली जाए। फिर एक दिन की बात है, जब सूर्यास्त हुआ तो भगवान एक पुरुष के वेश में उस वैश्या के घर आए। जब भगवान आए तो उस वैश्या ने बाकी दिनों की तरह ही उस पुरुष के चरण धोए, भोजन कराया, जल पिलाया, पांव दबाए। यह सब देख भगवान बहुत प्रसन्न हुए। फिर रति क्रिया के बाद भगवान भी उस वैश्या के साथ सो गए। फिर अचानक सुबह चार बजे वह gandaki को जगाते हुए बोले, मुझे सर में बहुत तेज दर्द हो रहा है।
पुरुष रूपी भगवान की ऐसी हालत देख वह वैश्या बोली, अभी रुकिए, मैं वैद्य को बुलाकर लाती हूँ। भगवान बोले, नहीं, तुम कहीं मत जाओ, मैं तुम्हारे बिना नहीं रह सकता। और फिर भगवान को इतना तेज दर्द होने लगा कि देखते ही देखते उनके प्राण निकल गए। वैसे आपको बता दूं कि भगवान ने मरने का नाटक किया। अब जब भगवान मर गए तो उस वैश्या को लगा कि ये तो मेरा पति था, अब मेरा पति मरा है तो मुझे भी सती होना है। फिर सुबह जब गांव वालों को पता लगा कि gandaki वेश्या के घर कोई पुरुष मर गया तो गांव वाले उसके घर पहुंच गए और फिर उन लोगों ने बांस की अर्थी तैयार की। उसके बाद उस पुरुष के शव को उस पर लिटा दिया। फिर उस अर्थी को गांव वाले शमशान घाट की ओर ले जाने लगे। अब यह वैश्या भी उन सभी के पीछे पीछे सोलह श्रृंगार कर चल पड़ी। यह देख गांव वाले बोले, gandaki, तुम इस तरह सज धज कर कहाँ जा रही हो? तब वैश्या बोली, मैंने इसे अपना पति माना था और जब इसकी मृत्यु हो गई है तो मैं भी इसके साथ सती होने जा रही हूँ। यह सुनकर गांव वाले हंसने लगे और आपस में बातें करने लगे, भला एक वैश्या का भी कोई पति होता है। लेकिन gandaki पर गांव वालों के हंसने का कोई असर नहीं हुआ। और जब सभी उस शव को लेकर शमशान पहुंचे तो gandaki जाकर उस चिता पर बैठ गई और जब शव को चिता पर लिटाया जाने लगा तब उसने उनके सर को अपनी गोद में ले लिया। फिर भगवान से प्रार्थना करने लगी कि हे प्रभु, मैंने जब से गुरु के वचनों पर विश्वास किया है तब से लेकर आज तक यदि मैंने अपने पति के सिवा किसी भी पुरुष को देखा हो तो आग लग जाए। gandaki के इतना कहते ही उस चिता में आग लग गई। अब जब आग लगी तो भगवान ने एक आंख खोली और देखा कि gandaki क्या कर रही है। भगवान ने देखा कि gandaki दोनों हाथ जोड़कर आंख बंद कर मेरे नाम का जप कर रही है। फिर भगवान ने अपनी माया से उस चिता की अग्नि को और तेज कर दिया। फिर भगवान देखने लगे कि कहीं अग्नि की तपन से gandaki भाग तो नहीं गई, लेकिन उन्होंने देखा कि gandaki पर तेज अग्नि का भी कोई असर नहीं हो रहा है, उसका शरीर जलता जा रहा है, लेकिन वह उफ तक नहीं कर रही। फिर भगवान को समझते देर नहीं लगी कि gandaki भले ही वैश्या है, लेकिन यह भक्ति की सच्ची है। फिर उसी क्षण भगवान विष्णु के रूप में प्रकट हो गए और बोले, gandaki आंखें खोलो, मैं तो तेरी परीक्षा ले रहा था और तुम उस परीक्षा में सफल हो गई। भगवान के इतना कहते ही उस चिता की आग भी बुझ गई और देखते ही देखते उस वैश्या का शरीर भी स्वस्थ हो गया। उसके बाद जब gandaki ने आंखें खोली तो वह अपने सामने भगवान को देख हैरान रह गई। जब भगवान ने कहा, बेटी, मैं तुमसे बहुत प्रसन्न हूँ, वरदान में जो तुम चाहो वो मांग सकती हो। भगवान की बातें सुनकर gandaki बोली, हे भगवान, यदि आप मुझे कुछ देना चाहते हैं तो मैं चाहती हूँ कि जैसे अभी चिता पर आपका सर मेरी गोद में था वैसे ही आप सदा के लिए मेरी गोद में रहें। इतना कहकर वह इतना भावुक हो गई कि देखते ही देखते उसका पूरा शरीर पानी बन गया और वह पानी वहां से बहने लगा और पानी की वही धारा gandaki नदी हो गई। तब भगवान बोले, gandaki, आज से सदा मैं shaligram बनकर तेरी गोद में रहूंगा।
मित्रों, इसके अलावा अगर आप ये जानना चाहते हैं कि भगवान विष्णु किस श्राप के कारण shaligram patthar बने तो नीचे कमेंट कर अवश्य बताएं। और अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करें। साथ ही ऐसी और भी वीडियो के लिए अभी हमारे चैनल the divine tales को सब्सक्राइब कर लें। फिलहाल आज की वीडियो में इतना ही। अब हमें इजाज़त दें। वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।